हेलो दोस्तों नमस्कान में प्रतिभा पांडे श्रागत करती हूँ आपके अपने योटूब चैनल इस्टोरी जोन प्रतिभा में तो दोस्तों आज हम आपके लिए लाएं हैं कुछ जानकारियां सटी पांच कर्ज मुक्ति रामबाड उपाएं तो दोस्तों आप जब पूरी वीडियो देखेंगे तभी आपको पता चलेगा इसके बारे में इसलिए पूरी वीडियो में लाश्ट तक बने रहें कर्ज मुक्ति रामबाड उपाएं अगर कुंडली में कुछ बुरे ग्रह हो या कुछ ग्रहों के इस्तितियां खराब हो तो धनवान आदमें भी कर्ज के चंगोल में फर्च जाता है कर्ज में डूब जाता है चाहता तो है कि कर्ज चुका दूँ लेकिन पैसे की व्योस्ता नहीं हो पाती है और कर्ज इसकदर बढ़ता चला जाता है कभी कभी आदमी के आदमत्या करने की नौबता चाती है आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे उपायों की जिनसे आप आसाने से कर्ज उतार पाएंगे तो पहले है तो हनमान जी की कर्ज मुक्ती रामबाड उपाया अगर कुंडली में चठुवा भाग दूसीत हो तो या चठुवे भाग गराख खराब हो या कुंडली में मंगल खराब पीडित या कमजोर हो तो ब्यक्ति करजे में फस जाता है ऐसे ब्यक्ति को करजे से छुटकारा नहीं मिलता अगर आप करजे से परिशान है और छुटकारा नहीं पा रहे हैं करजे उतारने का आसान तरीका आपनाना चाहते हैं तो कुछ राम बाड़ उपायों के द्वर आपना करजे चुका सकते हैं पहला है हन्मान चाल्चा पाठ का करें जाप पहले इस दित अगर आपने करजा थोड़ा ही लिया है और प्रयास कर रहे हैं करजे चुका पा चुके हैं कुछ नहीं पा रहे हैं तो ऐसी दसा में हर मंगलवार को हनमान जी के मंदिर जाएं हनमान जी को लाल फूलर पित करें गुड़हल का तो वो तो बहुत ही अच्छा है नहीं है तो गुलाब का फूलर पित करें और फिर हनमान जी के सामने खड़े होकर हर्मान चाल्चा का पाट करें, निश्चित रूप से आप अपने छोटे से छोटे करजे से आसानी से चुका पाएंगे, और दूसरी चीज है सुन्दर कांट पाट का जाप करें, दूसरी इस्तित्वा होती है, जब एक करजा लिया से उतारा, फिर दूसरा करज और फिर उसे उतारा, तीसरा चड़ गया, यानि आपके उपर कर्जा हमेशा ही चड़ा रहता है, अगर ब्यक्ति के उपर एक के बाद एक कर्जा आता जाता रहता है, तो उसके छुटकारा नहीं मिलता है, तो ऐसी दसा में मंगलवार के दिन साम के समय सुन्दर कांड का है, रिण मोचन मंगल स्रोत का पाठ करें, तीसरे इस्तिति है कि कर्जा आप चुकाना चाहते हैं, लेकिन वो लगतार बढ़ता जा रहा है, कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, चारो और अधेरा चाया हुआ है, छुटकारा नहीं मिल पा रहा है, क्या करना चाहिए, हर मंग इतरोब से सुबा के समय रोज करते चाहिए, तकरीवन तीन महीने तक लगतार ऐसा करने से आप कर्जे के भवर में फसे गए हैं, उससे निकलने का रास्ता आपको दिखाए दिखाओ, चौती चीज है, भगवान गणेश की आराधना, तो दोस्तों चौती इस्तित में अग गाड़ी, मकान या दुकान खरीद पाएं, तो क्या करेंगे, ऐसे दसा में बुद्धवार के दिन, भगवान गणेश को दुरवार विद कीजिए, साथ में उनको लड़ू का भोग लगाईए, और भगवान गणेश से प्रातना कीजिए, आपका लोन, सेक्सन हो जाए, औ अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए वो करजे प्राप्त करें, और सबसे लाश्ट पाच्यू चीज़े, स्यू पुराण के अंसार कर्ज मुक्ति के उपाएं, अगर आपको किशी न किशी बात के लिए करजा, अलग-अलग लोगों से लेना पड़ता है, वो चुका नहीं पा रहें, कर्ज बहुत जादा बढ़ गया है, तो ऐसी अवस्ता में आपको स्यू महापुराण के अंसार वटकेश्वर बंदिर की आराथ न करने चाहिए, क्या करें, एक लोटा सुध जल लें, थोड़ा सा पिसा हुवा चावल और थोड़ी फिसी हुई हल्दी जल में डालें, फिर वटकेश्वर यानि वट ब्रिच के नीचे जाएं और उसे जल को वट ब्रिच के जड़ में अरपन करें, अपनी काम ना बोलें, यानि कर्जी की परिशानी बोलें, ऐसा तेन या पांसो मोर्गों करें, फिर आखरी सुमोर्गों को वहां से वट ब्रिच क थोड़ी से जड़ ले आए और लाल धागे या कपड़े में बांध कर जेब में रख लें कन से कन तीन महीने तक इसे वटकेश और महादेव की किर्पा प्राप्तों गीता था लश्मी प्राप्तिर होती रहती है और आपका कर्जा भी कम हो जाता है यह उपाय ना सिर्फ आप अगर हमारी चोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगे तो कमेंट में जरूर बताईएगा और हो सके तो किसी को ऐसी परिशानिया हो तो कोशिश जरूर करिएगा कि आपकी परिशानिया दूर हो जाएं और हमारे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना बिलकुल मत इसने हमारी चोटी जानकारियों की नोटिफिकेशन आप तक जाते रहें और आपके द्वारा हमारा प्रोष्पाहन बरता रहें धन्यवाद दोस्तों